Hey guys welcome to tech with Bihari मेरा नाम विवेक है। तो दोस्तों, आज के इस वीडियो में मैं आपको बताऊंगा कि कैसे जो है आप अपने एंड्रॉयड फ़ोन में किसी भी app को hide कर सकते हैं। तो दोस्तों, हम वीडियो स्टार्ट करें उससे पहले चैनल पे पहली बार आए तो चैनल को सब्सक्राइब कर बेल आइकन को जरूर प्रेस कीजिएगा। साथ ही आप हमें सोशल मीडिया पे फॉलो कर सकते हैं, लिंक आपको नीचे डिस्क्रिप्शन में मिल जाएगा। तो दोस्तों, आजकल जो हमारे पास एंड्रॉयड फ़ोन है उसमें कई सारे एंड्रॉयड फ़ोन में जो है app hide करने का पहले से ऑप्शन दिया जाता है, उनके सेटिंग में आपको मिल जाएगा। लेकिन कई सारे ऐसे भी एंड्रॉयड फ़ोन है अभी भी जिसमें कि app hide करने का ऑप्शन नहीं देता और हम चाहते हैं कि वहाँ पे हम जो है अपना app hide करें। सो आज के इस वीडियो में मैं आपको एक ऐसे तरीका बताने जा रहा हूँ जिसके मदद से जो है आप अपने फ़ोन का app hide कर सकते हैं। तो अपने फ़ोन में जो app hide करना है उसके लिए सबसे पहले आपका जो फ़ोन है इसके लॉन्चर को हम चेंज करेंगे। मतलब कि आपका जो थीम है, जिस तरह से यहाँ पे थीम काम कर रहा है उस थीम को ही हम चेंज करेंगे और हम यहाँ पे दूसरा थीम इंस्टॉल करेंगे और हमारा जो फ़ोन है उसमें वो ऑप्शन फिर मिल जाएगा। जो थीम है उसका नाम है एपुस लॉन्चर, मतलब कि यहाँ पे हम लॉन्चर के थ्रू देखेंगे तो ये आपके फ़ोन के प्ले स्टोर में भी मिल जाएगा। लेकिन अगर कई के फ़ोन में जो है प्ले स्टोर में ये एप्लीकेशन नहीं मिलता है तो वो क्या करेंगे, क्रोम ब्राउज़र में आ जाएंगे। वैसे देखिए यहाँ पे अगर हम सर्च करते हैं एपुस लॉन्चर डाउनलोड और लास्ट में आपको एपीके लगा देना अगर आप इसे क्रोम से डाउनलोड करना है तो। तो वैसे आपके सामने देखिए सबसे पहला नंबर का ही लिंक मिल जाएगा app का, लेकिन इस पर अगर क्लिक करेंगे तो कई के फ़ोन में जो है ये डाउनलोड नहीं होता है। तो आपको एपीके वर्जन इसका डाउनलोड कर लेना है। ये सर्च करेंगे, यहाँ से पहला वाला जो लिंक है इस पर क्लिक कर लीजिएगा और क्लिक करने के बाद यहाँ पे आपको देखिए डाउनलोड लेटेस्ट एपीके का ऑप्शन मिलता है। यहाँ से क्लिक करके और यहाँ से आपको एक ओके का ऑप्शन मिलेगा। जैसे हमने इस पर क्लिक किया तो यहाँ से इसे जो है डाउनलोड कर लीजिएगा। यहाँ पे डाउनलोड पे क्लिक करके मैंने ऑलरेडी जो है डाउनलोड करके रखा है। ये देखिए मेरे पास जो है ये एप्लीकेशन है, चौबीस एम बी का है अप्रॉक्स। तो आप इसे सबसे पहले डाउनलोड कर लेंगे और यहाँ से इस पर क्लिक करके इसे इंस्टॉल करेंगे। अगर आप जो है प्ले स्टोर से कर रहे हैं तो आप इस स्टेप को स्किप भी कर सकते हैं। यहाँ से चलिए हम इसको इंस्टॉल कर लेते हैं और थोड़ा सा पार्ट को कट करते हैं जब तक कि ये इंस्टॉल होता है। तो देखिए मेरा जो फाइल है मतलब कि app है वो यहाँ पे इंस्टॉल हो गया है। यहाँ से हम बैक आते हैं तो यहाँ पे देखिए ये मेरा जो app है ये इंस्टॉल हो गया हमारे फ़ोन में। तो इस app को हम यहाँ से ओपन करेंगे और कुछ यहाँ पे हमको सेटिंग करना है। चलिए हर एक सेटिंग मैं आपको यहाँ पे बता देता हूँ। तो सबसे पहले इस app को आप अपने फ़ोन में ओपन करेंगे तो देखिए इस तरह का जो है इंटरफेस आएगा आपके सामने। उसके बाद यहाँ से आपको अपना लैंग्वेज चूज कर लेना है। तो जो भी लैंग्वेज आपको करना है वो करके यहाँ से स्टार्ट पे क्लिक करेंगे। उसके बाद देखिए इसका जो लॉन्चर है मतलब एपुस लॉन्चर है वो आपके फ़ोन में यहाँ पे अप्लाई हो जाएगा। तो यहाँ से आपको क्या करना है चलिए हम बता देते हैं। तो सबसे पहले आपको ऑल ऐप पे आना है। यहाँ पे देखिए ऑप्शन मिलता है तो इस पर आप क्लिक कीजिए, ऑल ऐप पे आ जाइएगा। ऑल ऐप पे आने के बाद आपको यहाँ पे सेटिंग वाला जो app होता है उस सेटिंग को ढूंढना है। तो देखिए यहाँ पे जो है सेटिंग का ऑप्शन है, इसमें आपको दो सेटिंग का ऑप्शन मिलेगा, एक तो आपके फ़ोन का सेटिंग है और एक हमारा एपुस का जो app है, जो लॉन्चर है उसका सेटिंग है। तो आपको फ़ोन वाला जो सेटिंग है उसमें नहीं जाना है, मतलब कि एपुस का जो सेटिंग यहाँ पे आपको दिख रहा है इसके सेटिंग में जाना है। अगर आपको app hide करना है तो आप जो है इसके सेटिंग में जाएंगे। तो चलिए हम ये सेटिंग पे क्लिक करेंगे। उसके बाद देखिए इस तरह का पेज आएगा आपके सामने। थोड़ा सा स्क्रीन को स्क्रॉल डाउन करेंगे तो यहाँ पे एक मोर सेटिंग का ऑप्शन आएगा, इस पे आप क्लिक कीजिएगा। उसके बाद देखिए यहाँ पे hide apps का ऑप्शन आपके सामने आ जाएगा, तो आप इस पर क्लिक कीजिए और यहाँ पे ऐड करेंगे जो भी app को यहाँ पे hide करना है। जैसे कि मान के चलिए हम कोई एक app hide करना चाहते हैं तो हम इस पर क्लिक करेंगे और हमारे इस फ़ोन में जो भी app होगा वो सारा app यहाँ पे आ जाएगा। तो जैसे कि मान के चलिए हम यहाँ पे यूट्यूब को hide करना चाहते हैं तो यूट्यूब पे हम सिंपली क्लिक कर लेंगे। जिस जिसको आप hide करना चाहते हो उस, उस पर क्लिक करके यहाँ से जो है आप ओके पे क्लिक करेंगे। उसके बाद देखिए ये जो दो app है यहाँ पे मैंने टिक जो लगाया था ये दोनों app यहाँ पे hide हो गया है। अगर इसमें हम पासवर्ड लगाना चाहते हैं तो इसके लिए हम इस पर क्लिक करेंगे और हम अपना पासवर्ड यहाँ से ड्रॉ करेंगे, जो भी पासवर्ड हम लगाना चाहते हैं। तो देखिए हमारा जो पासवर्ड है वो भी लग जाएगा। यहाँ से सिक्योरिटी क्वेश्चन पूछा जाता है तो उसका यहाँ पे आंसर दे दीजिएगा। तो जो आपको यहाँ पे सिक्योरिटी क्वेश्चन ऐड करना है यहाँ से चेंज कर सकते हैं अपना सिक्योरिटी क्वेश्चन। उसके बाद जो है आंसर दे के यहाँ से आप इसे ओके कर देंगे। आपका जो app है वो hide हो गया है। चलिए हम बैक आते हैं और आपको हम दिखाते हैं कि हमारा जो यूट्यूब है वो हमको फ़ॉन्ट पे मिल रहा है क्या। इसके लिए हम ऑल ऐप्स पे आएंगे और इसमें हम यूट्यूब ढूंढेंगे। तो देखिए हमारे पास यूट्यूब का कोई एप्लीकेशन यहाँ पे नहीं है, तो वो app जो है hide हो गया। लेकिन कई बार ऐसा होता है कि आप चाहते हो उसको हम यूज करें, तो चलिए हम बताते हैं आपको क्या करना है। तो इसके लिए जो है ऐपोस का जो सेटिंग है उस पर फिर से जाना है। यहाँ पे सेटिंग हम इसका ओपन करेंगे, फिर स्क्रीन को स्क्रॉल डाउन कीजिए, मोर सेटिंग पे आ जाइए। यहाँ से hide apps का ऑप्शन है और यहाँ से आप अपना पासवर्ड ड्रॉ करेंगे, जो भी पासवर्ड आप दिए थे। उसके बाद आपके सामने जो है वो app आ जाएगा। इस पर आप सिंपली क्लिक करके उस app को आप जो है यूज कर सकते हैं। लेकिन कई बार ऐसा होता है कि हमें जो ये app को हटाना है, मतलब कि अनहाइड करना है, तो चलिए वो भी हम आपको बताते हैं कैसे आप वो करेंगे। तो अनहाइड करने के लिए आपको यहाँ पे आना है hide वाले app पे, जहाँ मैंने बताया था। उसके बाद यहाँ पे देखिए ऐड या डिलीट का ऑप्शन है, तो इस पर आप क्लिक करेंगे और यहाँ से जो भी आप टिक किए थे जिस app को अनहाइड करना चाहते हैं, जो ऊपर में यहाँ पे देखिए, इसको टिक आउट से यहाँ से हटा दीजिए और यहाँ से ओके कर देंगे। आपका जो app है वो अनहाइड हो गया है, मतलब कि ऊपर में आ गया। यहाँ से हम बैक करते हैं और आपको हम दिखाते हैं वो app जो है यूट्यूब हमारा यहाँ पे आ गया है। अगर आप चाहते हैं कि app उसका जो लॉन्चर हम यूज करें उसका लॉन्चर को हम जो है अनइंस्टॉल कर दें, तो आपको क्या करना है, अपने फ़ोन का जो सेटिंग है, फ़ोन के सेटिंग में इस बार आपको जाना है। यहाँ पे देखिए, और यहाँ से आपको ऐप्स एंड नोटिफिकेशन में आना है अगर इसे अनइंस्टॉल करना है तो। और यहाँ से ऐपुस का जो app है उसको ढूंढ लेना है और इसे ढूंढने के बाद जो यहाँ पे अनइंस्टॉल का ऑप्शन मिलेगा, यहाँ से आप जो है इसे अनइंस्टॉल कर दीजिएगा। ये आपके फ़ोन से जो है अनइंस्टॉल हो जाएगा। अगर आपको कभी ऐसा ज़रूरत होता है कि अब हमको ऐप जो है hide नहीं करना है तो इस तरह से इस ऐप को भी यहाँ से डिलीट कर सकते हैं, अपने फ़ोन से हटा सकते हैं। तो ये था एक फुल वीडियो जिसमें आपने सीखा कि कैसे जो है हम किसी भी एप्लीकेशन को mobile में hide कर सकते हैं। वीडियो कैसा लगा कमेंट करके बताइए और साथ ही चैनल पे पहली बार आए तो चैनल को सब्सक्राइब कर बेल आइकन को जरूर प्रेस कीजिएगा। चलिए हमें दीजिए थोड़ा सा समय, हम मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में बहुत ही जल्द।